हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं प्रदीप चौहान, आपका स्वागत करता हूं Mantrayu में। हमारी क्लास चल रही थी साइंस की। साइंस में हमारा एक टॉपिक ख़त्म हो चुका है, यानी कि सेल हमारा ख़त्म हो चुका है। अब इसके बाद हमारा आता है skeleton system, यानी कि कंकाल तंत्र। तो कंकाल तंत्र के बारे में जानने से पहले कुछ बेसिक डिटेल लेते हैं कि कंकाल तंत्र होता क्या है। कंकाल तंत्र के बारे में आप जानें तो सिंपल सी चीज़, हमारी जो बॉडी होती है, हमारी क्या होती है, ये बॉडी जो होती है उसको बैलेंस करने के लिए, मूवेबल करने के लिए, यानी चलने फिरने के लिए या बोलने के लिए हमें किसकी ज़रूरत होती है, एक कंकाल की ज़रूरत होती है। कंकाल हमारे में नहीं होगा, ओनली मांस होगा, मांस कहने का मतलब मसल्स होंगे, तो हम लोग एक तरह चुपचाप बैठे रहेंगे, बैठे भी रहेंगे हम लोग। क्या है कि एक तरह से एक कपड़ा जैसे होता है, पोटली होती है, पड़ा रहता है, उस हिसाब से इंसान होगा। इंसान क्या, कोई भी चीज़ जिसमें हड्डी नहीं होगी, यानी कि कोई भी जीवित, कोई भी ए टू जेड कोई भी चीज़ जीवित जो चीज़ है उसमें यदि बोन्स ना हो तो उसमें क्या होगा, आपका सिंपल सिंपल एक मसल्स रह जाएगा, और मसल्स बिना कुछ काम नहीं होगा। तो यानी कि चलने फिरने के लिए हम लोग को या मूवेबल करने के लिए या कुछ भी करने के लिए हमें किसकी ज़रूरत होती है, मसल की, हमें हमें ज़रूरत होती है बोन्स की। तो चलते हैं बोन्स के बारे में थोड़ा जानते हैं कि बोन्स कितने प्रकार के होते हैं और कहाँ कहाँ होते हैं और कहाँ कहाँ इसका यूज होता है। तो सबसे पहले हम लोग जानते हैं क्या, कंकाल तंत्र के बारे में। ये दो पार्ट में पढ़ेंगे हम लोग। कितने पार्ट में, टू टाइप्स में पढ़ेंगे। सबसे पहले जो पढ़ेंगे वो क्या पढ़ेंगे, एक्सियल बोन। क्या पढ़ेंगे, एक्सियल बोन, एक्सियल बोन पढ़ेंगे। और दूसरा जो पढ़ेंगे अपेंडिकुलर बोन पढ़ेंगे, अप्रेंटी अपेंडिकुलर बोन। इसमें जो हड्डी होती है वो कितना होता है, 126 होती है। इसमें जो हड्डी होती है इसमें कितने होती है, 80 हड्डी होती है। कितनी होती है, 80 हड्डी। अब आप ये सोचें कि एक्सियल बोन क्या है हमारा और अपेंडिकुलर बोन क्या है। तो एक्सियल बोन आप देखिए तो सिंपल सी चीज़ जो ये जो चीज़ हमारी, यानी कि ये जो हमारा हड्डी है यहाँ से यहाँ तक लेके ये लेके और यहाँ तक, यानी कि रिब्स यानी कि पसलियाँ, वर्टिकल कॉलम्स, हमारा क्या है कर्नियल यानी कि कपाल, फेस यानी फेशियल बोन, और हमारे ईयर यानी कि एपिसाइकल बोन, और हमारा क्या है ये एक तरह से पूरा जो बोन है इसके स्टडी करा जाएगा। इसमें किसको में अब स्टडी होगा हमारा, इसका स्टडी होगा एक्सियल बोन में। अब आता है अपेंडिकुलर बोन। अपेंडिकुलर बोन में क्या करेंगे, हमारी हाथ की हड्डियाँ, कि हमारे हाथ में कितनी हड्डियाँ, हमारे पैर में कितनी हड्डियाँ, इसका जो हम अध्ययन करेंगे वो क्या करेंगे, अपेंडिकुलर बोन में किया जाएगा। तो चलते हैं सबसे पहले एक्सियल बोन के बारे में। तो एक्सियल बोन के बारे में थोड़ा सा हम लोग जानते हैं कि इसके बारे में क्या होता है। तो इसमें सबसे पहला आता है स्कल बोन। क्या आता है, स्कल बोन।
स्कल बोन जो होता है उसमें जो स्टडी होगी हमारी, उसमें क्या होगा, 22 और प्लस 7 बोन की। अब आप सोच रहे होंगे 22 और प्लस 7 बोन क्या होता है, तो सबसे पहले जो बोन आता है वो होता है हमारा कॉर्नियल। कार्नियल क्या आता है, बोन आता है। क्या आता है हमारा, कार्नियल बोन आता है। कार्नियल जो बोन आता है उसमें हमारी कितनी हड्डी होती है, 8 हड्डी होती है। इसको क्या कहते हैं, कपाल की हड्डी। क्या कहते हैं, कपाल की हड्डी। क्या कहते हैं हम लोग, कपाल कहते हैं। उसके बाद हमारा आता है फेशियल बोन। फेशियल क्या आता है, फेशियल बोन क्या आता है हमारा, फेशियल बोन। फेशियल बोन में कितना होता है हमारा, 14 हड्डी होती है, यानी कि इसको क्या कहते हैं, चेहरे की हड्डी कहते हैं। क्या कहते हैं, चेहरे की, चेहरे की क्या कहते हैं, चेहरे की हड्डी कहते हैं। क्या कहते हैं, चेहरे की हड्डी कहते हैं। उसके बाद जो हमारा आता है वो क्या आता है हमारा, उसके बाद हमारा आता है ईयरोसोसिकल। ईरोसिकल बोन जो होता है इसको क्या कहते हैं, कान की हड्डी कहते हैं। क्या कहते हैं, कान की हड्डी कहा जाता है। क्या कहा जाता है, कान की हड्डी कहा जाता है। और एक नेक्स्ट जो हमारा आता है, जो नेक्स्ट हमारा जो आता है वो कौन सी हड्डी होती है ये बताते हैं हम आपको। वो जो हमारी हड्डी होती है वो क्या आती है, हमारी हड्डी कौन सी हड्डी होती है हमारी, हाइपेड बोन। क्या आती है, हाइबर्ड, हाइबर्ड बोन। ये जो बोन होता है ये नंबर ऑफ 1 बोन होता है। ये जो बोन होता है 3 बोन होता है, ये 14 होता है और ये 8 होता है। जोड़ के आप देखो तो आपको 22 प्लस 7 ही बोन आएगी। जो 7 बोन आएगा ये हमारा होगा कान की हड्डी और प्लस हाइब्रिड बोन। क्या होता है, हाइब्रिड बोन। तो चलते हैं इसके बारे में स्टडी किया जाता है कि कैसे कौन सा बोन कहाँ होता है। तो सबसे पहले जो बोन आता है वो हमारा क्या आता है, कॉर्नियल बोन। कौन सा आता है, कार्नियल बोन। तो कार्नियल बोन के बारे में देखते हैं फटाफट जल्दी से कि कैसे कौन कहाँ पे ये बोन होता है और कौन कौन सी इसमें बोन्स होती हैं। तो कार्नियल बोन देखने से पहले आप ये समझो कि कार्नियल जो बोन होता है क्या होता है, कॉर्नियल कौन सी बोन होता है, कॉर्नियल बोन। कौन होता है, कार्नियल, कॉर्नियल बोन्स। जैसा कि मैंने आपको बताया इसमें कितनी हड्डियाँ होती हैं, 8 हड्डियाँ होती हैं। कितनी होती हैं, 8 हड्डियाँ होती हैं। कितने होते हैं, 8 बोन्स होते हैं, 8 बोन होते हैं इसमें। कितनी होती है, 8 बोन होती है। तो अब इसके बारे में चलते हैं, थोड़ा सा जानकारी लेते हैं कि सबसे पहले जो बोन आता है, सबसे पहले जो बोन आता है वो कौन सी बोन होती है हमारी, फ्रंटियल बोन। कौन सी होती है, फ्रंटियल बोन।
ये कितने होते हैं नंबर्स ऑफ इनमें हड्डी एक होता है। अब आप सोच रहे हैं फ्रंटियल बोन तो आ गया, तो फ्रंटियल बोन से आप यही समझ रहे होंगे फ्रंट यानी कि आगे का हिस्सा। तो सिंपल सी चीज़ कौन सी बोन होती है, आगे का, आगे का बोन होता है। कौन सी बोन होता है, आगे की बोन होती है। आगे की कौन सी होती है, आगे की हड्डी होती है। कौन सी होती है, आगे की हड्डी होती है। उसके बाद जो हमारा आता है वो कौन सा बोन आता है हमारा, उसके बाद हमारा आता है पार्शियल बोन। क्या आता है, पार्शियल बोन। कौन सा बोन आता है हमारा, पार्शियल बोन आता है। कौन सा बोन आता है हमारा, कौन सा बोन आता है, पार्शियल बोन, पार्शियल बोन आता है। इसके नंबर्स ऑफ हड्डी कितनी होती है, दो होती है। कितनी होती है, दो होती है। जो पार्शियल बोन आता है वो हमारी कहाँ हड्डी होती है, यहाँ हड्डी होती है, यहाँ की, यानी यहाँ की और यहाँ की, ये दो बोन होते हैं। ये क्या आती है, ऊपर की बोन आती है, ऊपर की हड्डी। कौन आता है, ऊपर की हड्डी। कौन सी आती है बोन, ये ऊपर की हड्डी आती है। जो नेक्स्ट आता है हमारा वो कौन सा आता है, टेम्पोरियल बोन। टेम्पोरियल बोन जो होता है इसमें भी कितनी हड्डी होती है, दो होती है। और ये कहाँ होती है, बीच में होती है। कहाँ होती है, बीच की हड्डी होती है। कहाँ की होती है, बीच की हड्डी होती है। ये कहाँ की हड्डी होती है, बीच की हड्डी होती है। उसके बाद जो हमारा आता है वो कौन सा आता है हमारा, उसके बाद जो हमारा आता है बहुत इंपॉर्टेंट बोन होती है वो कौन सा बोन आता है हमारा, हमारा आता है सेफनॉइड। कौन सा आता है, सेफनॉइड। सेफनॉइड बोन बहुत इंपॉर्टेंट बोन है ये, इंपॉर्टेंट बोन है ये। इंपॉर्टेंट बोन क्यों है, क्योंकि यहाँ पे क्या होता है हमारा ब्रेन, क्या होता है हमारा ब्रेन सुरक्षित रहता है। क्या रहता है, ब्रेन सुरक्षित रहता है। क्या रहता है, ब्रेन सुरक्षित रहता है यहाँ पे, यानी कि ब्रेन रहता है। उसके बाद जो हमारी हड्डी आती है वो कौन सी हड्डी होती है हमारी, इथनॉइड बोन, इथनॉइड बोन। उसके बाद जो हमारी हड्डी आती है वो कौन सा आते हैं, ऑसिपिटल। कौन सी बोन आती है, ऑसिपिटल। ऑसिपिटल जो बोन होती है वो कौन होती है, पीछे की हड्डी होती है, पीछे की बोन होती है। कौन सी होती है, पीछे की, पीछे की हड्डी होती है।
कौन सी होती है? हड्डी होती है। और ये जो बोन होता है वो कहाँ होती है? ये हमारे बीच में होती है। ये भी कहाँ होती है? ये बीच में होती है। तो ये इसके पार्ट हैं किसके? कॉर्नियल बोन के, यानी कि कपाल के। किसके पार्ट है ये? कपाल के। यानी कि कॉर्नियल बोन में आठ बोन होते हैं, उसमें कौन कौन सा होता है? सबसे पहले आता है फ्रंटियल बोन, और हम बता दें ये दो होता है, नंबर ऑफ टर्म्स ये एक होता है, ये एक होता है और ये एक होता है। यानी कि सबसे पहले कौन आता है? फ्रंटियल आता है, फिर पार्शियल आता है, पार्शियल में दो बोन होते हैं, फिर टेम्पोरियल में दो बोन होते हैं, फिर साइप्रोइड में हमारा एक बोन होता है, फिर इथनॉइड में एक बोन होता है और ऑसिपिटल में हमारा एक बोन होता है। और कहाँ कहाँ होता है हमारा फ्रंटियल जो बोन होता है, यानी कि ये आगे का हिस्सा, जो ये आगे का हिस्सा होता है ये हमारा फ्रंटियल बोन होता है। उसके बाद जो हमारा ऊपर का ये बोन होता है, यहाँ के जो बोन होते हैं वो हमारा कौन सा होता है? ये हमारा होता है, हमारा कौन सा बोन होता है? पार्शियल बोन होता है। जो हमारे पीछे का बोन यहाँ, यहाँ जो होता है, ये यहाँ का, यहाँ पे जो बोन होता है वो हमारा कौन सा होता है? हमारा ऑसिपिटल बोन होता है। एक बात आपने ये समझा कि ऑसिपिटल बोन होता है। एक पिक्चर आई थी, नाना पाटेकर के पिक्चर थी, कहता है ना कि पीछे छोटा दिमाग होता है, वो पिक्चर में होता है पीछे मत मार छोटा दिमाग होता है। वो क्यों होता है? क्योंकि जो हमारी ये हड्डियाँ होती हैं ये मजबूत होती हैं, हमारी हड्डियाँ जो होती हैं ये मजबूत होती है, बट हमारे ये जो पीछे की हड्डी होती है यहाँ की, ये हमारी क्या होती है? कमज़ोर होती है, उतना मजबूत नहीं होती है। इसीलिए कहा जाता है यहाँ मारोगे तो दिक्कत आएगी, पिक्चर में भी बोलता है। तीसरी बात, हेलमेट जो बनाया जाता है, हेलमेट कहते हैं ना सब पहनो आप हेलमेट, हेलमेट बनाया जाता है, सबसे जो मजबूत पार्ट बनाया जाता है हेलमेट का वो यहीं का बनाया जाता है। जब आप ऐसे पहनते हो तो पीछे ऐसे निकला होता है, यहाँ का निकला होता है ना हेलमेट का पूरा ऐसा करके यहाँ पे थोड़ा हल्का सा निकला होता है। क्यों निकला होता है? क्योंकि यहाँ का जो हड्डी होती है ये हमारी हड्डी थोड़ी कमज़ोर होती है, और ये जो हड्डी होती है इनके कंपेयर में यहाँ कमज़ोर होती है, पूरी तरह नहीं होती लेकिन इनके कंपेयर में यहाँ कमज़ोर होती है। इसीलिए हेलमेट का जो पार्ट बनाया जाता है यहाँ का पार्ट का मो-, थोड़ा मोटा और मजबूत बनाया जाता है कि जिससे कि इंसान का एक्सीडेंट होता है तो वो गिरे तो यहाँ का पार्ट उसका बचा रहे, क्योंकि एक्सीडेंटल में जो मौत होती है, जो डेथ होती है, वो सबसे ज़्यादा डेथ कहाँ होती है? यहाँ पे लगने के कारण। और इसीलिए यहाँ क्या होता है, जो ये बोन होते हैं ना, ये वाली बोन, ऑसिपिटल बोन, यही बोन यहाँ पे होती है। सफनॉइड बोन आपको मैंने बता दिया, सफनॉइड जो बोन होता है वो ब्रेन हमारा सुरक्षित रहता है और ये पेपर में आ सकता है। अब आता हमारा फेशियल बोन, क्या आता हमारा फेशियल बोन। फेशियल बोन देखते हैं जल्दी जल्दी।
फेशियल जो बोन होता है, कहते हैं ना कि चेहरा सबको अच्छा लगता है, मतलब दूसरे का नहीं, अपना चेहरा, अपना चेहरा सबको अच्छा लगता है, ये हम लोग कहते हैं। तो अपना चेहरा क्यों अच्छा लगता है? इसमें कुछ तो खुश होगा तभी तो अच्छा लग रहा है। यानी कि हमारी हड्डियां हैं, इसके अंदर हड्डियां हैं, ऊपर से मसल्स हैं, तब हमारा चेहरा अच्छा लग रहा है। आप एक बात सोचो, यदि इसमें हड्डियां ना होती या बोन ना होते तो चेहरा क्या अच्छा लगता? नहीं लगता। तो इसीलिए फेशियल बोन आता है। क्या आता है? फेशियल बोन हमारा। क्या आता है? फेशियल बोन। क्या आता है? फेशियल, फेशियल बोन। यानी इसमें कितनी हड्डियाँ होती हैं? चौदह हड्डियाँ होती हैं। चेहरे की हड्डी, चेहरे की हड्डी, चेहरे की हड्डी में सबसे पहले जो बोन आता है वो कौन आता है? नशल बोन। पहले लिख लेते हैं, उसके बाद हम आपको समझा देते हैं। फिर हमारा कौन सा आता है? लैक्रिमल बोन। कौन आता है? लैक्रिमल बोन आता है। जो तीसरा बोन आता है वो कौन आता है हमारा? इंपेरियल बोन। क्या आता हमारा? इंपेरियल बोन आता है। क्या आता हमारा? इंपेरियल बोन आता है। उसके बाद कौन आता है हमारा? मैक्सिला आता है। क्या आता है? मैक्सिला बोन आता है। उसके बाद हमारा क्या आता है? मैंडिबल आता है। कौन आता है? मैंडिबल। कौन आता है हमारा? मैंडिबल। उसके बाद हमारा कौन सा बोन आता है? पैलाटीन आता है। कौन आता है? पैलाटीन बोन आता है। कौन आता है हमारा? पैलाटीन बोन आता है। उसके बाद जो बोन आता है हमारा कौन आता है? जाइगोमैटिक। कौन आता है? जाइगोमैटिक बोन आता है। कौन आता है हमारा? जाइगोमैटिक बोन आता है। उसके बाद जो लास्ट बोन आता है हमारा कौन आता है? हमारा वूमर आता है। वूमर आता है। आपको यहाँ नहीं दिख रहा होगा, थोड़ा ऊपर करके लिखते हैं कि कौन कौन से बोन आते हैं, थोड़ा सा ऊपर करके लिख रहे हैं। देखिए हल्का सा ऊपर करके लिखते हैं जिससे आपको दिखाई दे। सबसे पहले जो आता है वो आता है नशल बोन। नशल बोन आता है।
उसके बाद जो हमारा बोन आता है वो क्या आता है? लेरिमल बोन आता है। क्या आता है? लेरिमल बोन आता है। जो उसके बाद हमारा बोन आता है वो कौन होता है? इम्पेरियल बोन होता है। कौन आता है? कौन सा बोन होता है हमारा? इम्पेरियल बोन होता है। कौन सा आता है? इम्पेरियल, इम्पेरियल नसल बोन होता है। उसके बाद जो हमारा आता है वो हमारा कौन सा बोन आता है? हमारा होता है मैक्सिला। कौन आता है? मैक्सिला बोन आता है। उसके बाद हमारा क्या होता है? मैंडिबल आता है। उसके बाद हमारा कौन सा बोन आता है? पैलाटीन बोन आता है। उसके बाद हमारा कौन आता है? जाइगोमैटिक। कौन सा आता है? जाइगोमैटिक। कौन सा बोन आता है हमारा? जाइगोमैटिक बोन आता है। और लास्ट में जो आता है हमारा कौन आता है? वूमर आता है। कौन आता है? वूमर। वूमर आता है। कौन सा आता है? वूमर आता है, बोन आता है। जो चेहरे की हड्डी होती है, दो दो चार, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ हड्डियाँ से बनके हमारा जो बना होता है चेहरा बना होता है। यानी टोटल चौदह हड्डियाँ होती हैं। यही जो बोन होते हैं वो नाम होते हैं बोन्स के, और यही हमारा बोन होते हैं। तो अब आते हैं सबसे पहले नसल बोन। जो नसल बोन होती है, जो नसल बोन होती है वो क्या होती है? नाक के ऊपर की। जो नाक ये हमारे इसके ऊपर जो बोन होती है वो कौन सी बोन होती है हमारी? नसल बोन, नाक के ऊपर। कौन सा होता है? नाक के ऊपर। जो नाक के ऊपर बोन होती है वो हमारा कौन सा होता है? नसल बोन होता है। उसके बाद जो हमारी ये वाली बोन होती है लैरिमल, ये जो बोन होती है वो आँख के पास होती है। क्या होता है? ये आँख के पास होती है। उसके बाद आप समझो वूमर जो होता है वो नाक के क्या होता है? नाक, नाक के बीच में होता है, नीचे होता है, यानी कि बीच में भी कह लो। उसके बाद वूमर हो गया हमारा। जाइगोमैटिक जो बोन होता है वो क्या होता है? गाल होता है, गाल की हड्डी होती है। अभी हम बताते हैं पूरा, पहले आप ये समझो कि कौन कौन से बोन कहाँ होते हैं। उसका मैक्सिला होता है जो ऊपरी जबड़ा होता है, जो मैंडिबल होता है ये नीचे का जबड़ा होता है, कौन सा होता है? नीचे, नीचे का जबड़ा होता है। जो हमारा पैराटीन होता है ये नाक के बीच होता है, क्या होता है? नाक के बीच। और जो इम्पेरियल बोन होता है वो नाक के नीचे होता है, क्या होता है? नीचे होता है। तो अब आते हैं एक एक करके सबको समझते हैं जल्दी जल्दी कि कौन कौन सा बोन होता है। सबसे पहला होता है इंपेरियल बोन। इंपेरियल बोन जो होता है हमारा, जो यहाँ का बोन होता है, ये ये ऊपर मतलब यहाँ से जो जॉइंट होता है यहाँ का बोन, ये हमारा क्या होता है? इंपेरियल बोन होता है। उसके बाद हमारा क्या होता है? लैरिमल होता है। लैरिमल जो होता है ये आँख के जो साइड में आप देख रहे हो यहाँ पे, ये जो आँख के सामने जो बोन होती है वो हमारा क्या होता है? लैरिमल बोन होता है। कौन सा होता है? लैरिमल बोन होता है। उसके बाद हमारा आता है इंपेरियल बोन। इंपेरियल बोन जो होता है वो नाक के ये जो बीच में होता है ना, ये जो चीज़, ये जो चीज़ होता है नाक के बीच में, ये इंपेरियल बोन होता है। उसके बाद हमारा जो होता है मैक्सिला, मैक्सिला बोन होता है। क्या होता है? मैक्सिला ला होता है, मैक्सिला, मैक्सिला, मैक्सिला जो बोन होता है वो कौन सा बोन होता है? हमारा ऊपरी जबड़ा होता है। ये जो जबड़ा जुड़ा होता है ये दो भागों में जुड़ा होता है, एक तो नीचे जबड़ा होता है और एक ऊपर होता है। तो आप एक बात समझो, जो ऊपरी जबड़ा होता है वो फिक्स होता है। किसमें फिक्स होता है? पूरे हड्डी में। ये पूरे हड्डी में जो फिक्स होता है, पूछ सकता है कि जो पूरे हड्डी में जबड़ा फिक्स होता है उसको क्या कहते हैं? तो मैक्सिला बोन कहते हैं। उसके बाद हमारा कौन आता है? मैंडिबल आता है। मैंडिबल नाम ही आप सुन के क्या आ रहा है? मैंडिबल, यानी कि मूवेबल आ रहा है। क्या आ रहा है? मूवेबल। इसको हम जो कहते हैं, इसको कहते हैं मूवेबल बोन भी कहते हैं। क्या कहते हैं? मूवेबल, मूवेबल बोन भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? मूवेबल बोन भी कहा जाता है। इसको क्या कहा जाता है? मूवेबल बोन भी कहा जाता है। मूवेबल या बोन भी, ये एक इकलौता ऐसा बोन होता है नीचे का हमारा पूरे ये हड्डी में हमारे, कि जो ये मूव करता है, ऊपर नीचे मूव करता है। जैसे हम लोग बोलते हैं तो हम लोग का ये ऊपर वाला नहीं खुलता है भाई, यही तो खुलता, ऐसा करने पे ये यहाँ से ये नीचे खुलता है, ऊपर वाला हमारा फिक्स रहता है, तो ये नीचे वाला क्या है? मूवेबल बोन होता है। उसके बाद क्या आता है? पेटेल पैलामेटिक बोन होता है। पैलामेटिक बोन जो होता है वो भी हमारी हड्डी जो होती है यहाँ से जो जुड़ी होती है वो हड्डी हमारा क्या होता है? पैलामेटिक बोन होता है। उसके बाद क्या होता है? हमारा जाइगोमेटिक होता है। जाइगोमेटिक जो बोन होता है वो हमारे गाल के पास होता है। ये जो हड्डी दिख रही है ना, ये जो हड्डी है यहाँ पे, ये ये वाली हड्डी, ये वाली जो हड्डी दिख रही है वो क्या होता है? जाइगोमेटिक होता है। उसके बाद हमारा क्या आता है? वूमर आता है। और जो लास्ट आता है वूमर जो होता है, ये जो कार्टिलेज है, कार्टिलेज के बीच में जो यहाँ हड्डी होती है यहाँ पे, वो हमारा क्या होता है? वूमर होता है। तो दोस्तों इतना आपको समझ आए, ये फेशियल बोन होता है, इन्हीं सबसे मिलकर हमारा पूरा चेहरा ये बना होता है। उसके बाद जो हमारी हड्डी आती है वो आता है हमारा इरोसिकल बोन। क्या आता है? इरोसिकल। तो अब आते हैं उस पर कि कान की हड्डी कौन कौन सी बोन होती है। तो सबसे पहले जो बोन आता है वो कौन बोन होता है, इसमें पहले देख लेते हैं इरोसिकल बोन को। क्या होता है? इरोसिकल बोन। कौन सा होता है? इरोसिकल बोन। कौन सा होता है?
ईरो क्या होता है? ईरोशिकल बोन। क्या होता है? ईरोशिकल बोन, ईरो सिकल, अरे यार सही से मीनिंग लिख दें, ई सही बनाते हैं, ईरो सिकल बोन। ये तीन हड्डियां होती हैं इसमें, यानी कि तीन क्या छह हड्डियां होती है टोटल। इसमें क्या होता है? छह हड्डियां होती है। कितनी होती है? छह हड्डियां। कितनी होती है? छह हड्डी होती है। छह हड्डी किस हिसाब से होती है बताते हैं। जो फर्स्ट बोन होता है, इसमें जो फर्स्ट बोन होता है, इसमें क्या होता है? जो फर्स्ट बोन होता है, पहला बोन क्या होता है? क्या होता है? मेलिकस, मेलिकस बोन होता है। दूसरा जो होता है वो इनकस बोन होता है, और जो तीसरा बोन होता है वो क्या होता है? स्टेपिज होता है। ये दो बोन है, ये दो बोन है और ये दो बोन है। अब दो दो बोन ये किस तरह से हुए ये हम बताते हैं। होते एक ही एक ही बोन है, देखा जाए तो ये एक ही एक ही बोन है। जैसे कान होता है हमारा, ये कान है और ये इधर का कान है, तो इसमें तीन बोन होंगे और इसमें तीन बोन होगा, यानी ये तीन बोन हो जाएगा और ये तीन बोन हो जाएगा। इसमें क्या है, इसमें बताया मैंने क्या होता है, एम यानी मेलिकस, आई यानी कि इनकस और एस यानी कि हमारा स्टेपिज। सेम इसमें भी वही होगा, मेलिबल्स, इनकस और स्टेपिज, यानी कि दोनों तरफ के जो कान होते हैं, एक इधर का कान और एक इधर का कान, तीन हड्डी इधर होती है और तीन हड्डी हमारी इधर होती है। और एक इम्पॉर्टेंट बात, जो स्टेपिज बोन होता है हमारा, जो स्टेपिज बोन होता है, क्या होता है, जो हमारा स्टेपिज बोन होता है, ये सबसे छोटी हड्डी होती है शरीर की, सबसे छोटी हड्डी होती है। क्या होती है? छोटी हड्डी होती है। ये सबसे छोटी हमारी हड्डी होती है किसकी? बॉडी की, ह्यूमन बॉडी की। ह्यूमन बॉडी की सबसे छोटी हड्डी ये होती है हमारी। क्या होती है? सबसे छोटी हड्डी हमारी ह्यूमन की ये होती है। उसके बाद हमारा जो आता है, एक लास्ट आता है, क्या आता है हमारा? Hyoid bone. हाइब्रिड बोन जो होता है उसके बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। ये आपको समझ आया कि हमारे कान की हड्डी में स्टेपिस सबसे छोटी बोन होती है, दो बोन्स ये भी होती हैं, कौन कौन सा मेलिबल्स होता है, इनकस होता है, और ये तीनों मिलके एक हमारे कान का निर्माण करती हैं। उसके बाद आता है हाइब्रिड बोन। क्या आता है? हाइब्रिड बोन। क्या आता है? Hyoid bone. हाइब्रिड जो बोन होता है इसका ओनली जो वर्क होता है वो क्या होता है? क्या होता है? कॉर्नियल जो होता है उसको वर्टिकल कॉलम से, कॉलम से। किससे? वर्टिकल कॉलम से। क्या करता है ये? जोड़ने का काम करता है। कौन करता है? हाइब्रिड बॉन्ड। कौन करता है? Hybrid bond. इसकी संख्या कितनी होती है? वन बोन होती है। क्या होता है ये? वन बोन होती है। यहाँ से यहाँ तक ही हम लोग को जोड़ने का जो काम होता है, ये जो जोड़ने का नीचे देख रहे होंगे, ये जो जोड़ने का ये जो चीज़ है, हमारा जो गर्दन ये है जिसको हम गर्दन कहते हैं, वो जोड़ने का काम कौन करता है? यही करता है। ये स्टेबल क्या करता है हमारे गर्दन को, ये जो चीज़ है हमारे गर्दन को और हमारे शरीर को स्टेबल करने का काम कौन करता है? हमारा हाइब्रिड बॉन्ड करता है। तो दोस्तों आजकल क्लास हम इतना ही रखेंगे। कल हम जो देखेंगे वो क्या देखेंगे? वर्टिकल कॉलम को। वर्टिकल कॉलम देखेंगे, अपेंडिकुलर देखेंगे, उसके बाद हम रिब्स देखेंगे, उसके बाद हम लोग हैंड, लेग्स ये सब देखेंगे कि इनमें कितनी कितनी हड्डियाँ होती हैं और कौन-कौन सी हड्डियाँ कहाँ होती है। जैसे एक सिंपल सी चीज़ फीमर, फीमर जो हड्डी होती है वो ह्यूमन के सबसे बड़ी हड्डी होती है। तो ये हम लोग कल देखेंगे। आज के लिए दोस्तों इतना ही रखेंगे। यदि आपको ये सेशन अच्छा लगे तो लाइक करिए, कमेंट करिए और शेयर करिए, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा और लोग देखें और और बेनिफिट्स मिले उनको और पेपर उनका भी अच्छा हो। तो दोस्तों आज हमने आपको डीपली बिल्कुल नॉलेज दिया कि बिल्कुल मतलब जो कहीं से पेपर आ जाए, कुछ भी पूछ ले तो आपको मालूम है कि हाँ हड्डी कौन कहाँ से होती है, बस इतना ही पूछेगा वो। अब इतना भी डीपली नहीं पूछेगा हड्डी किस चीज़ से बनी होती है अंदर की, वो नहीं पूछेगा, ये पूछेगा हड्डी कहाँ कौन सी होती है। तो हम लोग जो पढ़ाई किए हैं आज, जो पढ़े हैं वो बहुत डीपली चीज़ पढ़े हैं। तो दोस्तों आज का सेशन बहुत अच्छा है, यदि आप इसको शेयर करते हैं तो और लोगों को भी बेनिफिट्स होगा और वो भी देखेंगे और उनका भी पेपर बहुत अच्छा जाएगा। तो दोस्तों आज के लिए क्लास इतना ही रोकते हैं। तो प्लीज़ दोस्तों इसको लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए। तो आज के लिए क्लास इतना ही, थैंक यू।